हेलो दोस्तों, फाइनली dassault rafale की डील पक्की हो गई है। इस वीडियो में हम नज़र डालेंगे dassault की हिस्ट्री पर और इंडिया के लिए इसकी यूज़फुलनेस पर। पहली वर्ल्ड वॉर के बाद से ही फ्रांस फाइटर aircraft इंडस्ट्री का एक मेजर प्लेयर रहा है। पहले विश्व युद्ध में फ्रांस ने और किसी भी देश से ज़्यादा फाइटर्स बनाए थे। वॉर के बाद बहुत सी नई कंपनी स्टार्ट हुई, जिनमें से एक थी ब्लॉक एविएशन, जिसने M B two zero one bomber और M B one fifty five fighter बनाए। ब्लॉक एविएशन के फाउंडर थे मार्सेल ब्लॉक, जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मन से बचने के लिए अपना नाम बदलकर मार्सेल dassault रख लिया था। वॉर खत्म होने के बाद इसी बदले हुए नाम पर उन्होंने कंपनी का नाम dassault एविएशन रखा। 1949 में dassault ने ओरेगॉन के नाम से फर्स्ट जनरेशन फाइटर बनाया, जो कि आगे जाकर मिस्टेयर 4 के नाम से एक सुपरसोनिक फाइटर में तब्दील हुआ। फिफ्टीज़ में dassault ने मार्क 2.0 फाइटर बनाने का काम स्टार्ट किया और इस तरह एक ऐसा डिज़ाइन निकल के सामने आया जो dassault फाइटर का ट्रेडमार्क डिज़ाइन बन गया। ये था डेल्टा विंग डिज़ाइन और फाइटर था mirage 3 इंटरसेप्टर। 1400 से भी ज़्यादा mirage 3 इंटरसेप्टर प्रोडक्शन लाइन से निकले, जिनको French air force और दूसरे एयरफोर्सेस ने यूज़ किया। पाकिस्तान एयरफोर्स तो आज भी इस प्लेन को यूज़ करती है। इसराइल की सिक्स डेज वॉर में mirage 3 ने अपनी काबिलियत पूरी दुनिया के सामने प्रूव करी। mirage 3 का ही बड़ा वर्जन था mirage 4 बॉम्बर, जो ट्विन इंजन बॉम्बर था। जैसे जैसे प्लेन की स्पीड बढ़ती गई, डेल्टा विंग को कंट्रोल करना मुश्किल होता गया। डेल्टा विंग की शॉर्टकमिंग्स की वजह से dassault ने कुछ नए डिज़ाइन पे काम किया, जैसे कि swept wing Mirage F one strike fighter, जो कि एक मल्टी रोल फाइटर था जो बॉम्बिंग और एयर कॉम्बैट की मिशन कर सकता था। फ्लाई बाय वायर सिस्टम की वजह से dassault फिर से डेल्टा विंग कॉन्फ़िगरेशन में लौट पाया और इस तरह mirage 2000 बनाया गया। फ्लाई बाय वायर की हेल्प से मनूवरेबिलिटी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया गया। mirage 2000 के दो वर्जन थे, mirage 2000 सी जो डॉग फाइट्स के लिए बनाया गया था और mirage 2000 डी जो लॉन्ग रेंज मिशंस के लिए बनाया गया था। बाद में mirage के और भी वर्जन्स बनाए गए, जैसे कि export version E. Gulf war में mirage 2000 को लेज़र गाइडेड बॉम्ब्स और अपाचे क्रूज मिसाइल्स फायर करने के लिए यूज़ किया गया। mirage 2000 की एक खूबी थी इसका नया रडार। इस टाइम तक रडार जनरली सेम एल्टीट्यूड या अपने से ज़्यादा एल्टीट्यूड वाले प्लेन्स को ही डिटेक्ट कर पाते थे, क्योंकि नीचे के aircraft ज़मीन की वजह से डिटेक्ट नहीं हो पाते थे। लेकिन रडार टेक्नोलॉजीज़ में एडवांसमेंट की वजह से mirage 2000 में थी look down shoot down capability. India के लिए mirage 2000 काम आया था कारगिल वॉर में, जहां पहली बार indian air force ने लेज़र गाइडेड बॉम्ब्स को यूज़ किया। कारगिल की पहाड़ियों में नॉर्मल बॉम्ब्स, जिनको डम बॉम्ब्स कहा जाता है, यूज़ कर पाना मुश्किल था। ऐसे बॉम्ब्स जनरली प्लेन सर्फेसेज जैसे एयरफील्ड्स या सिटीज़ में ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। Laser guided bombs smart bomb की कैटेगरी में आते हैं। इनको एक पर्टिकुलर लोकेशन पे लेज़र की हेल्प से पिन पॉइंट करके अटैक किया जा सकता है। इसकी वजह से टाइगर हिल जैसी मुश्किल लोकेशन पर कब्जा कर पाना पॉसिबल हो पाया।
एटीज़ नाइन्टीज़ में mirage 2000 हर जगह अच्छा परफॉर्म कर रहा था, लेकिन इसी टाइम में यूरोपियन कंट्रीज़ ने एक नए फाइटर पर काम करना स्टार्ट किया। ये फाइटर था eurofighter. शुरू में फ्रांस भी इसका पार्ट था, लेकिन डिज़ाइन और ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स को लेकर इश्यूज की वजह से फ्रांस ने अपना सेपरेट प्रोग्राम परस्यू किया और ये सेपरेट प्रोग्राम था rafale. इस प्लेन में फोकस था सुपर क्रूज, स्टेल्थ और ओमनी रोल कैपेबिलिटी का। फुल स्टेल्थ कैपेबिलिटी मनूवरेबिलिटी को अफेक्ट करती है और इसलिए मनूवरेबिलिटी और स्टेल्थ का एक ऑप्टिमाइज्ड कॉम्बिनेशन बनाने का ट्राई किया गया। साथ में एक ऐसा फाइटर जो air superiority, interceptor, bomber, reconnaissance और नेवल मिशंस को पूरा कर सके। rafale में साथ में और भी फीचर्स हैं जैसे ऑटोमेटिक टेरेन फॉलोइंग मोड, जो कि बॉम्बिंग मिशंस के लिए बहुत काम आ सकता है, जहां प्लेन्स को राडार से बचने के लिए ज़मीन या समंदर के बहुत पास उड़ना होता है। ऑटोमेटिक टेरेन फॉलोइंग मोड में rafale 100 फीट की लो हाइट पे उड़ सकता है। एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे यानी कि एसा राडार से एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि बियॉन्ड विजुअल रेंज और सेम राडार से एयर और ग्राउंड टारगेट्स को एक बहुत बड़े पोर्शन में ट्रैक करने की कैपेबिलिटी। dassault की हमेशा से खूबी रही है ऐसे प्लेन्स बनाना जिनका maintenance इजी हो। मॉड्यूलर डिज़ाइन की वजह से किसी भी पार्ट को रिप्लेस करना बहुत आसान हो जाता है। इंडिया के फेमस MMRCA tender में rafale के साथ eurofighter भी सेलेक्ट हुआ था। इस बात पे एंडलेस डिस्कशन हो सकते हैं कि eurofighter और rafale में से बेटर कौन है, लेकिन इन दोनों के शॉर्टलिस्ट होने का मतलब है कि दोनों ही एटलीस्ट indian air force की रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं। ऐसे में कम प्राइस के अलावा और भी कुछ एडिशनल फैक्टर्स थे जो rafale के फेवर में थे। फॉर एग्जाम्पल, dassault के साथ नेगोशिएशन का मतलब है सिर्फ फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएट करना। वहीं eurofighter के केस में more than one nation involve हैं। सेम बात वॉर टाइम के लिए भी अप्लाई होती है। वॉर के वक्त स्पेयर पार्ट्स की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। ऐसे में एक देश को कॉन्फिडेंस में रखना बहुत आसान है एज़ कंपेयर टू चार पांच देशों के। फ्रेंच गवर्नमेंट ने हमेशा से अपने इंडिपेंडेंट डिसीजंस लिए हैं और वो जनरली इंटरनेशनल प्रेशर के सामने नहीं झुकते हैं। इसकी वजह से फ्रेंच कंपनी से हमेशा से इंडियन डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स होते रहे हैं। टाइफून एक बहुत अच्छा मल्टी रोल aircraft है, बट उसका अभी तक मेन रोल एयर डोमिनेंस का रहा है। India currently sukhoi 30 MKI को एयर सुपीरियॉरिटी के लिए यूज़ करता रहा है और फ्यूचर के लिए हम रशिया के साथ फिफ्थ जनरेशन फाइटर aircraft पर काम कर रहे हैं। ऐसे में इंडिया को एयर सुपीरियॉरिटी से ज़्यादा ऐसे प्लेन की ज़रूरत है जो वैरायटी ऑफ मिशंस को सेम एफिशिएंसी के साथ कर सके, फिर चाहे वो एयर टू एयर हो, रिकॉनिसेंस हो, बैटलफील्ड सपोर्ट हो या फिर बॉम्बिंग मिशन हो।
लीबिया और अफगानिस्तान वॉर में rafale ने अपनी ग्राउंड स्ट्राइक कैपेबिलिटीज दिखाई, जो इसको एक बैटल प्रूवन फाइटर बनाता है। 2000 में Swiss एयरफोर्स के लिए फाइटर सेलेक्ट करने का कॉन्टेस्ट था, जिसमें rafale, eurofighter और ग्रिपन को कंपेयर किया गया था। इस कॉन्टेस्ट की लीक्ड रिपोर्ट में rafale को हर कैटेगरी में eurofighter से बेटर बताया गया। ऑल्दो उस बात को आठ साल हो चुके हैं और तब से लेकर अब तक दोनों प्लेन्स में बहुत से अपग्रेड हो चुके हैं। आपको पता होगा कि इंडिया अभी एयरक्राफ्ट कैरियर्स पे भी काम कर रहा है। अभी इंडिया मिग 29 के को कैरियर से ऑपरेट करता है। फ्यूचर के लिए tejas को भी रेडी किया जा रहा है, लेकिन इसके साथ rafale को भी अब एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए कंसिडर किया जा सकता है। rafale tejas और मिग 29 के से ज़्यादा वेपन और रेंज वाला एयरक्राफ्ट है और अगर नेवी भी इसको यूज़ करती है तो ये ऑपरेशनली काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। बहुत से लोगों का ये भी मानना है कि क्या सिर्फ 36 rafale हमारी रिक्वायरमेंट पूरी कर सकेंगे। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट होते जाते हैं, एयरक्राफ्ट की कॉस्ट और उसकी इफेक्टिवनेस दोनों बढ़ती जाती है। किसी भी लड़ाई में एयरक्राफ्ट की क्वालिटी भी उतना ही मैटर करती है जितना कि उनकी क्वांटिटी। इंडिया के पास सिर्फ 50 mirage 2000 प्लेन्स हैं और उसके कंपैरिजन में 200 से ज़्यादा मिग 21 हैं, लेकिन कारगिल वॉर में मिग 21 से ज़्यादा सक्सेसफुल mirage 2000 रहे। डेफिनेटली अगर रिक्वायरमेंट रही तो हम और rafale ऑर्डर कर सकते हैं या फिर mirage और sukhoi 30 की तरह ही इन्हीं प्लेन्स को हम बाद में अपग्रेड कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर अब तक आपने चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.